नमस्कार Mystic Acts और ललिख परिंग और अकेडमी की तरफ से आपको शुब कामना है तो आज का सेशन शुरू करते हैं जैसा कि मैंने कमिट किया था कि हर दिन दस दिनों तक ये 10 डेज वरक्शॉप या 10 डेज ख्लासेज होंगी आक्टिंग टिप्स जो लोग शुरू करना चाहते हैं जिनके मंद में जिग्यासा है जिनके अंदर एशना है इच्छा है कोई रास्ता नहीं मिल रहा भटके हुए है जल्दी जल्दी कुछ पाना चाहते है उनके लिए एकदम नए लोगों के लिए है चाहे वो ऑनलाइन सीखें चाहे ऑफलाइन सीखें यह बात की बात है लेकिन मैं इन दस लेसंस के जरीए एक बेसिक ओरिएंटेशन या एक बेसिक एजुकेशन देना चाहता हूं उन लोगों के लिए जो सीखना चाहते हैं अभी उनों में शुरुबात नहीं की तो कल की बात मैंने क्या बताई थी कि फैन, कनॉसू, आर्टिस्ट तो आर्टिस्ट बनने की कोशिश करें धीरी धीरे आर्ट के जगत में और जाने और समझे आर्ट की बारीकियों को जाने अब इन्हें की बारीकियों को देख देख कर जानेंगे फिल्मों को देख देख कर नाटक और कुछ आक्टर्स के साथ इंटरैक्ट करके और कल मैंने एक important lesson शेर किया था वो था observation का कि आपकी दृष्टी में एक परिवर्तन आना चाहिए जीवन अब नया दिखना चाहिए नया कैसे होगा हर चीज हर घटना हर कार उसमें एक observer की दृष्टी डालिए यह छूट जाएगा 24 घंडे नहीं हो पाएगा लेकिन फिर भी प्रयास करें अपने आपको देखें अपने interactions को देखें विष्टे नातों में जो हो रहा है सुबह से लेके शाम तक जो भी आप कारे कर रहा है उसको देखते रहें देखना यानि पैनी दृष्टी से देखना observe परना ये पहला पार्ट मैंने कल share किया discuss किया observation की जो classes हैं वो बहुत लंबे समय तक चलती हैं मैं बीच में एक बार फिर और गहरा observe कैसे किया जाएं इस पर भी कुछ बात्चीत करूँगा आज कुछ अलग बताता हूँ मेरे अपने अनुभव मैं पिछले कई सालों से जो मैं शिक्षक की रूप में कारे कर रहा हूँ मैं यह अक्सर देखा हूँ कि जो लोग acting सीखने के लिए आतूर होते हैं बड़े उच्छाच आते हैं और कई बार पैसे भी अच्छे खासे खर्च करना चाते हैं कर देते हैं लेकिन सब कुछ है उनके अंदर डिजायर तो भरा पड़ा है ऐसा बूलते हैं कि हम आग लगा देंगे और हम यह कर लेंगे मेहनत करने के लिए तैयार है पट उन्होंने अपना homework ठीक सी नहीं किया होता है homework क्या है चुकि बनना उनको actor है तो बोलना नहीं जानते है बोलने की समझ डिवलप नहीं हुई है बोलने के साथ साथ पढ़ने की अब यहां एक बहुत जरूरी चीज समझनी होगी वो यह है कि actor का 50 to 70% कार है बोलना बगार बोले बगार वाचन के वो अभिने नहीं कर पाएगा तो वाचन के लिए क्या जरूरी है शब्द और शब्द के लिए क्या जरूरी है उसका उचारण उसका projection उसकी clarity और उसमें धारा प्रवाहिता और उसमें expressions यह थोड़ा सा काम सभी को घर बैठे कर लेना चाहिए इससे पहले कि वो कहीं workshop के लिए try करे एड्मिशन लेने की सोचे पहले इस area में थोड़ा सा काम करे अब वो क्या काम है मैं बताता हूँ अपने अनुभव में जो मैंने पाया बहुत लोग चार लाइन सीधा सीधा पढ़ नहीं सकते पंक्चुएट करना नहीं जानते पंक्चुएट याने कॉमा फुल स्टॉप इस area में वो एकदम पिछड़े रह जाते हैं अगर वो लोग मेरा ये वीडियो देख रहे हैं जो मुझसे हाली में संपर्ग में आये हैं और जेने शिकायत है कि हमने उन्हें क्यों admission नहीं दिया तो उनके लिए ये खास कर ये बात मैं समझाना चाता हूँ कि पहले पढ़ना और बोलना सीखिए आईए मैं एक demonstration देता हूँ छे-ाठ लाइने मैं पढ़के आपको सुनाता हूँ कि जब भी आपको कुछ पढ़ने को मिले तो कैसे पढ़ना चाहिए ये एक कहानी संग्रह है मेरे पास राइटर इसकी शमा कॉल है उनकी लिखी हुई कहानिया है तो आप घर बैठे इस तरह की कहानिया पुस्तके या अखबार पढ़ सकते हैं साफ साफ उंचा उंचा विद प्रॉपर पंक्चोईशन विच मींज राइट कॉमा राइट फुल स्टॉप ये जरूरी है कॉमा और फुल स्टॉप लगाना लोग नहीं जानते जब वो पढ़ते हैं ये दुर्भाग यह है और सपने हैं बड़े-बड़े अक्टर बनने के और करोड़ पती बनने के तो शिक्षा के इस खेतर में बहुत जादा सीखने की जरूरत है उन सभी को जो खाब देखते हैं कि उन्हें अक्टर बनना है तो मैं छे आट लाइने इस कहानी से रीड करता हूँ ताकि आपको ये समझ में आए कि साधारन रीडिंग कैसे करनी चाहिए फिर मैं आपको ये समझाओंगा कि क्यों एक्टर को इस एरिया में इंप्रूव्मेंट की जरूरत है तो ये कहानी है न्यूजलेटर इसकी छे आट लाइने में परता हूँ दफ्तर का आयुजन है राज भाषा की सेवा और न्यूजलेटर छपे इससे बढ़कर क्या सेवा हो सकती है इस कमबख्त भाषा की दूई भाषी न्यूजलेटर छपेगा हिंदी में और अंग्रेजी में राज भाषा के प्रसंग में अहिंदी भाषी प्रदेश का किर्तिमान होगा ये सब बड़े साहब का कहना है कॉल की केविन से खुब शोर आ रहा है बातों ठाहकों के बीच से उसका एक किस्सा मुखर होटता है कल मेरी बच्ची ने अपनी वर्दी पर सियाही उंडिर दी थी क्या कहता है बड़ी शरीर मिजज है कुछ डांट फटकार दू तो खून के आंसों रूती है और यहां भी मुझे विब्धनी तरह के बच्चों से निवटना पड़ता है क्या तुम सब लोग मेरे बच्चों जैसे नहीं हो यूँ कॉल घर की बात को दफ्तर में सरका कर अपनी बात जारी रखता है और धीमे धीमे फैक्टरी के विट से भी बात को जोड़ता है दिमल गहरे विचारों में है खेर इतना ही मुझे आपको दिखाना था कि अब इतनी सी बात को जब कोई नया लड़का पढ़ता है या नया स्टूडंट पढ़ता है तो किस तरह की खलतियां करता है पहली खलती है अटक अटक के पढ़ना जैसे दफतर का आयुजन है राजभाशा की सेवा अब आप अगर इस तरह से पढ़ेंगे तो आप कैसे एक्टर बन सकते हैं आप कैसे एक्टिंग सीख सकते है तो अगर आपको स्कूल में इस तरह की ट्रेनिंग नहीं हुई है जहां आपने बाकाइदा विराम पूर्ण विराम लाइन का थोड़ा सा अर्थ बनाते हुए नहीं बोला हो तो बहुत दिक्कत होगी अब अगर आपकी हैबिट ऐसी है कि आप पूरी लाइनों को जोड़ देते हैं जैसे माल लेजे पूर्ण विराम बिना लगाए पढ़ देंगे और न्यूस लेटर छपे इससे बढ़कर क्या सेवा हो सकती है इस भाषा की दुविभाषी नियूस लेटर चपेगा हिंदी में और अंग्रेजी में बहुत लोग ऐसा पढ़ते हैं तो इस पढ़ने की जो कला है पढ़ने की जो क्रिया है इसमें सुधार लना होगा और ये घर बैठे करना होगा ये आज का दूसरा टिप है इस सीरीज के टिप्स के सीरीज में ये दूसरा टिप है कि आप उंचा-उंचा साफ-साफ उचारण के साथ और धारा प्रवाह के साथ विराम पूर्ण विराम लगाते होगे पाए जब तक इसमें आप महारत हासिल नहीं कर लेते तब तक आपको किसी भी वर्क्शॉप में या किसी भी थेटर ग्रूप में एड्मिशन लेने की भी सोचनी नहीं चाहिए और उसके इलावा जो सबसे बड़ी तुरूती है वो स, श, ज, ज, ब, भ, इस सब की बहुत जादा है कई लोग अपने छोटे शहरों में रोजबर्रा की भाषा में कई बार श, को स, बोल देता है लेकिन वो वहाँ चल जाता है लेकिन ड्रामा के दुनिया में अभिना के दुनिया में ये नहीं चलेगा आपको उचारण सही करना ही पड़े रहा है तो इसका अभ्यास रोज करना है ये टिप है रोज आप या को ऐसे कोई कहानी संगरे ढूड़िए किसी भी मुस्तकाले से आपको धेल सारी कहानिया ये कविताएं मिल सकती है नेट से मिल सकती है उसका प्रिंटाउट ले लिजी और उसको पढ़िए और नहीं तो आप अखबार पढ़िए उंचा उंचा थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि आजकर निउस लीडर्स किस तरह से पढ़ते हैं निउस लीडर्स का जो ड्रामाई स्टाइल है उसको कॉपी करने की जरुवत नहीं है लेकिन निउस लीडर्स का जो उचारन है साफ साफ बोलना है उसको समझ के अपने जीवन में उतारने की जरुवत है जस्ट एज़ प्रैक्टिस एज़ एग्जरसाइस ये आपके जबान को ठीक करेगा आपको बोलने की एक ताकत देगा बोलने में भी शक्ति जाती है और अगर जिन लोगों का क्लारिटी का प्रॉब्लम है दफ्तर का आयोजन तो उसको ठीक करना होगा दुरूस्त करना होगा तो कैसे बोलेगा वो एक-एक अक्षर को साफ-साफ स्पष्ट करते हुए बोलना होगा दफ्तर का आयोजन है एक-एक शब्द को इज़प देते हुए बोलना होगा तो इतनी मेहनत आपको घर से ही करनी होगी आप घर बैठे ये काम कर सकते हैं राज भाशा की सेवा तो उसमें जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि जहां भी मात्राएं होती है हिंदी में मात्राएं होती है और साथ में व्यंजन होते हैं तो जहां भी ये मात्राइं हैं औ, आ, इ, आ, इ, उ, उ, आ, इ, आ, इ, उ, अ, ये जो है इसको साफ-साफ बोलने की आदत डाले एक्स्ट्रा वेट दे और एक्स्ट्रा प्रलोंगेट करें उसको लंबा क्हींचे उसको और रियल लाइफ में भी जब आप बोले हैं तो कोशिश करें कि साफ साफ और उंचा-उंचा बोले इन मात्राओं की मदद से आपको शब्द को फैलाने में मदद मिलती है शब्द अपने आप में एक बहुत बड़ा विशह है इस पर कभी फेर थोड़ी चर्चा करूँगा और अभिनेता की ये जिम्मेदारी है कि वो लिखे हुए शब्दों को इजद से बूलते हुए अभिने का कारे करे यहाँ ये बात समझनी है कि अभिने की जो कला है उसमें अभिनेता दोयम दरजे का कलाकार है सेकेंडरी आर्टिस्ट है वो वो प्राइमरी आर्टिस्ट नहीं है चाहे वो फिल्मेकिंग हो चाहे थेटर हो तो प्राइमरी आर्ट वहाँ पर क्या है प्राइमरी आर्ट है राइटिंग बगार राइटिंग के कोई काम नहीं हो सकता डिरेक्टर भी अपना काम तब शुरू करता है, जब उसके बाद स्क्रिप्ट होती है, बाकाइदा बंदी हुई, वेल बाउंड स्क्रिप्ट होती है, तब वो उस पर अपना काम शुरू करता है, तो पहला काम किसका है, राइटर का, राइटर ने कहानी लिखी है, एक फिल् सावारता है और उसके लिए उसे टीम की जरुवत है, उसमें अक्टर शामिल हो जाता है, तो अक्टर का काम तब शुरू होता है, जब राइटर ने अपना काम कर लिया और डिरेक्टर ने एक जमिदारी ले ली, राइटर के लिखे हुए काम को जिंदा, प्रस्तृत करने की तो एक्टर जब काम करता है एक रोल करेगा उस ड्रामा में, उस फिल्म में कई सारे characters होते हैं उन में से एक रोल वो करेगा और जो लिखा है वो ही बोलेगा आक्टर के पास यह आजादी नहीं होती है कि वो अपने मन से कुछ भी कह दे और कुछ भी बूल दे इसलिए वो secondary art आता है secondary artist बनता है तो primary artist, original artist तो writer है और writer के साथ director है लेकिन actor जब अपनी कला से उस काम में इतनी शिदत से काम करता है कि जब वो performance पहुंचता है तो वो जो character consider किया था writer ने और director ने अपनी कलपना से उसको मूर्त रूप दिया चाहे वो film हो चाहे ड्रामा हो और अभिनेता ने अपने शरीर, मन, वानी और भावनाओं दे साथ उसको जिन्दा किया तब देखने वाला उसी कलाकार को उसी अभिनेता को देखता है वो काम करते हुए जिसमें वो writer शामिल है director शामिल है, film है तो cameraman शामिल है, editing शामिल है सब चीज़े शामिल है लेकिन सामने जो देखता है वो है actor और जब कोई भी actor पूरी शिद्दत से, इमांदारी से और सत्व के साथ truthfully कोई character play करता है तब उसकी वहवाई होती है उसे पसंद किया जाता है और तब उसकी acting की भी तारीफ होती है और तब उसका जो art है वो secondary art से primary art में तबदील हो जाता है यहाँ वो claim कर सकता है कि हाँ, मैंने भी इमांदारी से अपना काम किया जो किसी और ने consider किया था किसी और की रचना को किसी और की कल्पना को मैंने अपने शरीर, वाणी और भावनाओं के साथ उसको जिन्दा किया यह actor की खुभी है और यहाँ actor वापिस एक primary artist हो जाता है और तब ही तो लोग उसे पसंद भी करते है तब ही लोग उसकी तारीफ करते हैं उसके प्यार में पढ़ते हैं उसके autograph लेते हैं उसके fan में लेते हैं तो यह काम आसान नहीं है तो आज की tip में मैं repeat कर रहा हूँ साफ साफ बोलना, रोज बोलें रोज पढ़ें अब material कहां से लाएंगे पहले मैंने मुला अखबार पढ़ सकते हैं हिंदी का अखबार पढ़िये लेकिन correct punctuation के साथ उसके लावा कहानियां पढ़िये कविताएं पढ़िये कविता से याद आया कि एक कविता का demonstration भी मैं आपको दीता हूँ क्योंकि कविता पढ़ने में ज़्यादा मेहनत है कविताओं का पाठ करने में शब्द को और ज़्यादा इज़त से बोलने की जरूरत पढ़ती है और जो काव्यात्मक्षब होते हैं वो वजंदार शब्द होते हैं और जब कोई सीखने वाला एक्टर उन शब्दों को अच्छे से बोल पाता है तो उसकी जबान भी मजबूत होती जाती है शब्दों पर कंट्रोल आता है बोलने में कंट्रोल आता है और धीरे धीरे उसकी वाचन क्रिया मजबूत होती जाती है तो आईए एक कविता का थोड़ा सा कुछ अंश पढ़ता हूँ ये नील गाथा नाम की कविता है जिसे लिखा है अपनी शेकर जी ने तो आप जब कविता पाठ करेंगे तो आप देखेंगे आपको एक तो आराम से आपको बोलना है और आप देखेंगे कि आपको अंदर की शक्ति है वानी का चुकि अल्टिमेटली तो एक्टर का 50-70% काम बोलना है इस बात को दिमाग में रखें और बोलना सीखने में समय लगता है किसी और के लिखे हुए बोलने को सीखने में अपना तो आप कैसे भी कुछ भी करके बोल लेते होंगे जीवन में लेकिन किसी और के लिखे हुए बोलना अर्थ पूर्ण तरीके से बोलना इसमें समय लगता है और यही कला है आईए 6-8 लाइने पढ़ता हूँ समय के मूल एक काल है व्रिक्ष स्वप्न और स्वरती के क्षदेज पर अक्षय अंकुरित हैं शब्द कथाएं युगांतरों की काल विक्ष की छाया में वास करती जिग्यासाएं इस बार सुनते हैं व्यथा सतीसर की दू आकाश मार्ग से देखा देवताओं ने हिम मंडिक परवतों के बीच एक नव यौवना जील को जो समुद्र से कम नहीं थी विशालतर लहराती हुई और नील वसना ठगे रह गए देवताओं फूलों में सोई शताब्दियां थी जूम रही जन जीवन भी था सहज सरल देवताओं ने किया इतिहास में हेर फेर कि उनके पूरवजों ने किया है इस महा सरोवर का निर्मान यहां देवों की कांती से उत्पन हुई है धूप मुस्कान से फैली है हिम्राश में रिचाओं से बने है पक्षी और बने हैं देवताओं की अठखेलियों से मौसम विस्मृत नेत्रों से देखा नागों ने सती देश में अब यह देखे कविता का जब आप पाठ करेंगे तो आपको एक एक शब्द को साफ साफ और उंचा उंचा बोलने की आवश्यक्ता पड़ेगी फिर दीरी दीरे आप इसमें अर्थ भी ढूटते जाएंगे जैसे जैसे आपको कविता समझ में आती जाएगी लेकिन बुनियादी जो इसमें ट्रेनिंग होती है वो यही है जो मैं बार-बार पिछले 10-15 मिनिट से कह रहा हूँ कि टंग आपकी साफ होती जाती है अक्षर आपके अंदर से मोती की तरह जढ़ने लगते हैं और आप एक-एक शब्द उस शब्द के एक-एक अक्षर को तरीके से, सलीके से, इज़द से बोल पाते हैं तो यह याद रखिए कि अभिने की ये प्रशिक्षन ये बोलना ये शब्दों को इज़द दे के बोलना ये आपका धर्म है यही आपका पहला और सबसे important काम है आप बेशब बोड़ी बना सकते हैं आप अच्छी बोड़ी बना के dance और fight कर सकते हैं वो एक area है अभिने का definitely लेकिन ये बढ़ा area है ये ज़्यादा विस्तृत है चोंकि आपके बोले गए शब्द अपना प्रभाव छोड़ते हैं और शब्दों से ही तो सब कुछ होता है शब्दों से ही तो रस create होता है वो रस जो drama का सार है जिस रस से हम देखने वालों को रुलाते हैं जिस रस से हम देखने वालों को हसाते हैं जिस रस से हम देखने वालों के अंदर क्रोध की अगनी को भड़काते हैं वीरता का भावलाते हैं हैरानी से भर देते हैं डरा देते हैं रुला देते हैं वो किस से होता है शब्द से होता है और शब्द की बीचे क्या है यही अक्षर ये पचास अक्षर और ज्यान की बात कहूं ये पचास अक्षर दरसल इस पूरे कॉस्मोस को इस पूरी महा विश्व ब्रह्मांड को चलाने वाले देवी देवता ही है ये पचास अक्षर जो बीज में है अ से लेकर ख्षर तक ये अक्षर इसलिए कहला जाते हैं क्योंकि इन क्षर और अक्षर ये दो शब्ध है which is indestructible so try to understand the work of an actor is such a noble work it is the work of a deity ये इश्वर तुल्द काम है ये दैवी काम है दैवी शक्ती से प्रेरित होते वे काम है तो इसलिए हर एक्टर जाने अंजाने एक साधक बनी जाता है चुकि वो इन अक्षरों के साथ काम करता है इह अक्षर अगर आपके अंदर वास कर जाए तो आपके अंदर से अर उस वानी का असर होगा तो इसलिए आपको अपनी वानी को इब्रू करना है कई लोग जो ये टिक-टॉक के आड्स बनाते हैं और अपने आपको एक्टर बनने की राह पर सोचते हैं और फिर किसी वर्क्शॉप में शामिल होना चाहते हैं ये बहुत बढ़ी भूल कर रहा है घल्ती करना है एक तरह से पाप कर रहा है पहले बोलना सीखिए तो आज की टिप क्या है बोलना सीखो वाचन करना सीखो चार प्रगार के अभिने की चर्चा है इनाट्य शास्त्र में आंगिक अभिने वाचिक अभिने आहारी अभिने और सात्विक अभिने तो उसमें जो आंगिक है वो आपके शरीर को लेकर है वाचिक है आपके वचन को लेकर है ये हिस्सा आपका कितना महत्वपूर्ण है यही के सारे देवता आपके भी तरवास करते हैं पुराने जमाने से जो वेद और उपनिशद पढ़ते पढ़ाते थे उनकी वाणी में ताकत थी और वो एक प्रकार के अच्छे अभिनेता थे धर्म की समझ तो थी लेकिन अभिने का कार ही कर रहे थे क्योंकि वो उन वचनों को ब पहुंचे रहे थे तो जब आप किसी शब्द को पूरी शिद्द से बोलते हैं उसका उचारण सही करते हैं अर्थ के साथ करते हैं तो वो देखने वाले पर उसका प्रभाव आता ही आता है वो हरदय भी देखने वाला भी सुनने वाला भी उसी भाव से स्पंदत हो जाता ह ordinary life में भी शब्दों की ताकत को तो आप समझी रहे हैं शब्द में शक्ति है आप प्यार से बुलते हैं तो उस असर होता है आप गुस्से से बुलते हैं असर होता है आप निराशा से बुलते हैं असर होता है हर बात का असर होता है तो यह क्या यह शब्दों का स्पंधन यह शब्दों का वाइब्रेशन है और इन शब्दों के रूप में हैं यही पचास अक्षर उनका अपना एकूस्टिक वाइब्रेशन है एक एक अक्षर से लेक एक्षर तक उसका अपना वाइब्रेशन है तो अगर आप उस वाइब्र यहाँ पे समाप्त करता हूँ अपनी बात रिबीट कर रहा हूँ कि आज का लेसन क्या है टिप क्या है रीड, रीड and रीड अगर एक घंटा पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छा है अगर आधा घंटा पढ़ें तो भी अच्छा है लेकिन पढ़ें और उंचा-उंचा पढ़ें जोर-जोर से पढ़ें उसमें दो-तीन बातें और हैं कि आपका जो बोलने का पिच्छ है अब ये पिच्छ एक शब्द आया है बोलने का जो सुर्ण है वो जरूवत से ज्यादा लाउड भी नहीं होना चाहिए और उसमें एक वजन भी होना चाहिए तो थोड़ा सा थो करने की जरुवत होगी अगर जनकी आवाज महीन है उनको पनी आवाज को थो करने की जरुवत होगी थोड़ी शक्ती लगेगी पर अभ्यास के साथ धीरे-धीरे वो उनका second nature बन जाएगा सारे काम अभ्यास से ही होते हैं हम जो सीखते हैं लगादार प्रयास से ही सीखते हैं तो प्रयास करते रहीं जरूर परिवर्त ना आएगा जरूर आपके वाणी में चेंज आएगा जरूर आपके बूलने में शक्ति आएगी जरूर आपका बूलना सुधरे और तब आप जब किसी स्क्रिप्ट को लेके पढ़ेंगे बोलेंगे अभी नहीं करेंगे तो वो शांदार ही होगा आज बस इतना ही सुनने देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार